हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। और आज हम लोग लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स के क्वेश्चंस करने वाले हैं और ऐसे क्वेश्चन मैं लेके आया हूं जो आपके स्कूल टेस्ट में जरूर आ जाएंगे। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चंस करना शुरू करते हैं। चलो फर्स्ट क्वेश्चन है, write a solution of linear equation in two variable. देखो क्या लिखा है, राइट अ सॉल्यूशन, मतलब एक सॉल्यूशन बताना है। और एक सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है, x और y की वो वैल्यू जो इसको सेटिस्फाई करे। मतलब सॉल्यूशन का बेसिक मतलब क्या होता है, x और y की वो वैल्यू जो इसको सेटिस्फाई करे। हमें सिर्फ एक ही सॉल्यूशन बताना है। तो यार हमारे पास इक्वेशन है five x plus eight y plus eight equal to zero. हमारे पास इक्वेशन क्या है, फाइव एक्स प्लस का एट वाई प्लस का एट इक्वल टू जीरो। तो यहां पे क्या करो, पुट कर दो x is equal to zero. मतलब आपको सॉल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए आप x की कोई भी वैल्यू ले सकते हो। अगर आपको लगता है x को वन लेना है तो आप ले लो, x को टू लेना ले लो, आपके इनफाइनाइट सॉल्यूशन होते हैं। ठीक है, लेकिन हमें सिर्फ एक बताना है, तो मैंने चलो x को जीरो पुट कर लिया। तो देखो कितना आ जाएगा यहां से, फाइव एक्स के लिए यहाँ पे जीरो प्लस का eight y plus eight is equal to zero. तो फाइव का जीरो में मल्टीप्लाई होगा, जीरो आ जाएगा, प्लस का eight y plus eight equal to zero, तो eight y plus eight equal to zero आ गया। एट वाई प्लस एट कितना आ गया, जीरो आ गया। तो भाई एट वाई क्या आ जाएगा, माइनस एट के इक्वल, एट से डिवाइड कर दो तो वाई आ जाएगा माइनस वन के इक्वल, तो वाई आ गया माइनस वन। ठीक है, तो एक्स आ गया जीरो और वाई आ गया माइनस का वन। ठीक है, एक्स जीरो और वाई माइनस वन, यही हमारा सॉल्यूशन है। यानी हमसे कोई बोल रहा है सॉल्यूशन क्या है, तो एक्स जीरो है और वाई क्या है, माइनस का वन है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। बहुत सिंपल क्वेश्चन और सिंपल चैप्टर है वाला। ठीक है, और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन किस पे बेस्ड है। नेक्स्ट है, for what value of p the point this lie on this line. हमारे पास लाइन है three x plus y is equal to eleven, ये हमारे पास लाइन है three x plus y equal to eleven, ये हमारी लाइन है। आपसे बोला गया ये पॉइंट इस पे लाई करता है, तो कोई भी पॉइंट, जैसे मान लो ये लाइन है, तो इस लाइन पर कोई पॉइंट अगर लाई करता है तो वो सेटिस्फाई करता है। तो वो कौन सा पॉइंट है, वो पॉइंट है p कॉमा टू। ये पॉइंट कैसा है, p कॉमा टू है, जो इस लाइन पे यहां पे लाई करता है। तो कोई भी पॉइंट लाई करता है तो सेटिस्फाई करता है। तो अगर ये x है तो आपको पता होगा, बताया गया आपको कि अगर कोई भी पॉइंट होता है वो x कॉमा वाई फॉर्मेट का होता है। तो इसका मतलब है x की वैल्यू p है और y की वैल्यू टू है। तो क्या लिखोगे, since p comma two lies on line, इस पे लाइन पे लाई कर रहा है तो हम सेटिस्फाई करवा देंगे, यानी कि x जो है वो p है, यहाँ पे p रख दो तो थ्री पी प्लस यहाँ पे ये टू है तो यहाँ y को टू रख दो is equal to eleven, is equal to eleven. क्या आ गया, x को यहाँ पे थ्री पी मतलब थ्री और x को p पुट कर दिया थ्री पी, ये y को हमने टू रख दिया तो ये टू आ गया और यहाँ पे इज इक्वल टू इलेवन, तो ये क्या आ जाएगा three p is equal to eleven minus two, तो ये नाइन आ जाएगा, three p equal to nine आ जाएगा तो p कितना आ जाएगा, पी थ्री आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने वैल्यू फाइंड आउट कर ली पी की, तो p इक्वल टू क्या हो गया, थ्री हो गया, समझ में आया। यानी कि p कॉमा टू लाइन पे लाई करवाया तो x को p रख दिया और y को टू रख दिया, टू को माइनस करा तो इलेवन माइनस टू नाइन आया, थ्री से डिवाइड करा p हमें थ्री मिल गया। आई होप आपको ये चीज समझ में आ रही होगी, ठीक है। नेक्स्ट देखो, x equal to zero, y equal to k is a solution of this equation. तो हमारे पास है five x minus three y equal to zero, क्या है five x minus three y equal to zero है, और इसमें बोला है x इक्वल टू जीरो और y इक्वल टू के इसका सॉल्यूशन है, तो पुट कर दो सिंपल, तो फाइव एक्स के लिए जीरो पुट कर दो, माइनस का थ्री, वाई के लिए यहाँ पे कितनी है, वाई यहाँ पे क्या है के के इक्वल है, इक्वल टू जीरो, बस इसको सॉल्व कर लेते हैं तो यहाँ से के मिल जाएगा। तो फाइव इंटू जीरो जीरो हो गया, माइनस का थ्री के इक्वल टू जीरो, ठीक है, इक्वल टू क्या है जीरो है, तो इक्वल टू जीरो हो गया। राइट साइड यहाँ पे क्या है जीरो, तो ये तो जीरो हो गया, यानी माइनस थ्री के इक्वल टू जीरो, तो के आ जाएगा जीरो अपॉन माइनस का थ्री, तो कितना आ गया, तो यहाँ से के की जो वैल्यू है वो आ गई जीरो के बराबर, ठीक है। तो के हमारा आ गया जीरो के इक्वल, समझ में आया, के किसके बराबर आ गया, जीरो के इक्वल आ गया, ठीक है। तो के ही निकालना था इस क्वेश्चन में। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया हो, ठीक है। तो के इक्वल टू क्या आ गया, जीरो। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है Arvind and Vinod have some erasers, मतलब अरविंद एक पर्सन है, एक विनोद है, इनके पास कुछ इरेजर्स हैं, ठीक है। Arvind said to Vinod, Arvind Vinod से कहता है कि if you will give me ten eraser I will have twice the eraser left with you, represent this situation as the linear equation two variable. अब देखो, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास सौ रुपए हैं और मेरे पास भी, मेरे पास पचास रुपए हैं, मैंने आपसे अगर दस रुपए ले लिए तो आपके पास तो कम हो जाएँगे ना, नाइन्टी बचेंगे, दस रुपए आपने मुझे दे दिया, मेरे सिक्सटी हो जाएँगे, समझ रहे हो। तो इस तरीके का कुछ है। तो पहले एक काम करते हैं, लेट कर लेते हैं, let Arvind, let Arvind has x erasers. हमने मान लिया शुरुआत में जो अरविंद है ना, उनके पास जो इरेजर्स हैं वो कितनी है, एक्स इरेजर्स हैं, और विनोद के पास, विनोद हैज वाई इरेजर्स, विनोद के पास कितनी इरेजर्स हैं, वाई है यहाँ पे। ये हमने पहले से यहाँ पे लेट कर लिया कि अरविंद के पास एक्स इरेजर्स हैं और विनोद के पास कितनी इरेजर्स हैं, वाई इरेजर हैं। एक्स और वाई हमने इरेजर्स यहाँ पे लेट कर ली। तो अगर अरविंद के पास अगर एक्स इरेजर्स हैं, विनोद के पास अगर वाई इरेजर्स हैं, तो अब कंडीशन जरा अप्लाई करते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब जरा according to question condition apply करते हैं कि भाई हमें कंडीशन यहाँ पे दे क्या रखी है। कंडीशन हमें ये दे रखी है कि अगर यहाँ पे हमसे ये बोला गया है, देखो एक तो ये चीज हो गई कि अरविंद के पास अगर एक्स इरेजर है, विनोद के पास अगर वाई इरेजर्स हैं, ठीक है। तो अब क्या बोला गया है, देखो अरविंद के पास एक्स इरेजर है और ये विनोद है वाई, ठीक है। अब ये बोला गया था कि अरविंद कहता है विनोद से कि दस इरेजर मुझे दे दो। तो एक बताओ, जैसे आपके पास सौ रुपए थे तो मैंने कहा दस रुपए मुझे दे दो, तो आपके दस रुपए कम हो जाएँगे ना नाइन्टी, तो विनोद के पास तो टेन कम हो जाएगा, और ये तुमने दस रुपए मुझे दे दिए तो मेरे तो बढ़ जाएँगे ना। तो मेरे पास अगर एक्स इरेजर्स पहले थी तो अब कितना हो गया ten, x plus ten, clear है। यहां पे माइनस हुआ और यहां पे प्लस हो गया। फिर क्या बोला गया कि जब ऐसा हुआ तो फिर I will have twice the eraser left with you, तुम्हारे पास जो भी इरेजर हैं और मेरे पास अब जो भी इरेजर हैं तो मेरे पास तुम्हारे पास से डबल हैं, ट्वाइस हैं, तो भैया इक्वल टू का साइन लगा दो, डबल कर दिया मैंने, समझ रहे हो। मैंने क्या किया, अरविंद के पास जो इरेजर है वो डबल कर दी इन इरेजर से, यानी कि y माइनस टेन से। क्लियर हो गया, समझ में आ गई यहां तक बात? चलिए बहुत अच्छा। अब क्या होगा यहाँ पे देखो, सॉल्व करते हैं, को सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये आ जाएगा x plus ten is equal to two का मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा टू वाई माइनस का ट्वेंटी, कितना आ गया, टू वाई माइनस का ट्वेंटी आ गया। ओके, अब इन दोनों नंबर को इस साइड कर दो तो ये आ जाएगा x माइनस का टू वाई, ठीक है, x माइनस का टू वाई, ये प्लस का टेन है और ये माइनस का ट्वेंटी है, राइट साइड जाएगा तो प्लस का twenty equal to zero, equal to zero. तो यहां से कितना आ जाएगा x माइनस का two y, ten plus twenty कितना आ जाएगा थर्टी इक्वल टू जीरो। तो ये तुम्हारा आंसर आ गया x minus two y plus का थर्टी इक्वल टू जीरो। क्लियर है यहां तक? तो बस यही इसका आंसर है, क्योंकि हमारी ये लीनियर इक्वेशन हो गई टू वेरिएबल्स में। किसमें हो गई? टू वेरिएबल्स में। आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई हो कि यहाँ पे आंसर आ गया x minus two y plus thirty equal to zero. Clear है, समझ में आया? तो इस तरीके से करते हैं कि अरविंद के पास हमने एक्स लिया, विनोद के पास वाई, विनोद ने टेन इरेजर इसको दी तो ये प्लस टेन हो गया, यहाँ पे माइनस टेन, और अब अरविंद के पास जो इरेजर है ना वो ट्वाइस है, डबल है, तो डबल कर दिया, ठीक है, और सिंप्लीफाई कर दिया।
अच्छा हाँ, अगर जैसे ये पीडीएफ वगैरह होती है ना, जैसे अब मैं आपको कोई लेक्चर ले रहा हूँ या जब आप टेंथ में आओगे, अभी नाइन्थ के जो चैप्टर्स हैं, जब भी आप मतलब, तो आप Telegram Channel ज्वाइन कर लेना Unacademy class 9 10th का, उसमें आपको पीडीएफ मिलती रहती है, आप आराम से पीडीएफ, अ, से अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो टेलीग्राम की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है हमारा पाई एक्स प्लस का three y equal to twenty five. क्या है? पाई एक्स प्लस का three y equal to twenty five, और बोला है y की वैल्यू वन पुट कर दो तो x क्या होगा ये तुम्हें बताना है। अगर यहाँ पे y को वन पुट कर दिया जाए तो x कितना होगा वो आपको बताना है, ठीक है। चलो अगर मैंने पुट कर दिया y इक्वल टू वन, ठीक है, अगर मैंने y को वन पुट कर दिया तो कितना आंसर आएगा, चलो देख लेते हैं। तो pi x plus three into y की वैल्यू कितनी है one equal to twenty five, equal to twenty five, तो कितना आ जाएगा pi x plus three equal to twenty five. समझ में आ रहा है इतना? अब थ्री को माइनस कर दो तो पाई एक्स आ जाएगा थ्री, अ, ट्वेंटी फाइव माइनस का थ्री, तो पाई एक्स आ जाएगा ट्वेंटी टू। कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू। क्लियर है यहाँ तक? देख लो फिर समझ लो, सिंपल जो दे रखा वो पुट कर दिया। क्या पाई एक्स प्लस का three y equal to twenty five, y equal to one था तो हमने यहाँ पे y के लिए वन पुट कर दी, तो ये थ्री इंटू वन थ्री हुआ, थ्री को माइनस करा ट्वेंटी टू आ गया, तो x कितना आ गया ट्वेंटी टू, और ये पाई डिवाइड में आ जाएगा। अब चाहो तो पाई की वैल्यू पुट कर लो या यहीं छोड़ दो आंसर। चलो पुट कर लें तो कितना आएगा, पाई की वैल्यू होती है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। अब जो नंबर सेवन डिवाइड में होता है ये चला जाता है न्यूमरेटर में, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी टू इंटू सेवन अपॉन, ये जो ट्वेंटी टू है वो नीचे रहेगा, ये कट जाएगा, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी सेवन आ जाएगी। तो x कितना आ गया सेवन के बराबर आ गया। आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई हो। तो यहाँ पे जो आंसर हमें मिलेगा वो कितना मिलेगा सेवन के बराबर मिलेगा, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है write the equation of line parallel to x axis at a distance three units above the x axis. तो यार देखो ये मैंने आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी बताया था, फिर से बता देता हूं। अगर कभी कोई क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि बोले एक्स एक्सिस से पैरेलल लाइन की इक्वेशन बताओ, या कभी कोई बोले अगर ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, कभी आपसे कोई ये बोले कि वाई एक्सिस से पैरेलल लाइन की इक्वेशन बताओ, दो ही टाइप के क्वेश्चन बनते हैं इस टाइप से। तो बस करना क्या है आपको, अगर आपसे कोई बोले एक्स के पैरेलल बताओ, अगर आपसे कोई बोले एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन की इक्वेशन बताओ, तो ये जान लेना, अगर यहाँ पे मान लो y to है फॉर एग्जाम्पल, तो ये लाइन की इक्वेशन होगी y equal to two, simple. जितना y है उसको लिख दो बस, y इक्वल टू। जैसे यहाँ पे अगर x मान लो यहाँ पे फाइव है, तो अगर ये line parallel to y axis है तो ये x इक्वल टू फाइव होगी। कितना आसान है समझना। अगर y के पैरेलल है तो x equal to something, something मतलब जो भी नंबर है यहाँ पे x का। अगर x के पैरेलल है तो y is equal to something, something मतलब जो भी यहाँ पे y है। इस तरीके से करना होता है। अब जरा इसको समझते हैं जो क्वेश्चन हमें दे रखा है। क्या लिखा था, find the equation of line parallel to x axis. Okay, तो अगर ये हमारी x एक्सिस है, x एक्सिस के पैरेलल बताना है, three units above the x axis. अच्छा, ये अगर x एक्सिस है, इसके ऊपर थ्री यूनिट, ठीक है, इसके ऊपर कितना लेना है, थ्री यूनिट हमें लेना है। तो वन यूनिट, टू यूनिट और थ्री यूनिट, ठीक है। तो इस पॉइंट पे हमें एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन ड्रॉ करनी है। तो अगर मैंने ये लाइन ड्रॉ कर दी, तो अगर ये लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल है, ठीक है, तो ये y इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा, y is equal to three. समझ में आया? ये इसका आंसर है। सर आई होप आपको समझ में आ गया हो किस तरीके से मैं अप्रोच करना है इन क्वेश्चंस को, ठीक है। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा और आपको लगता है आपके लिए वैल्यूएबल कंटेंट है, तो आप वीडियो को लाइक करके मेरा मनोबल बढ़ा सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट करें। क्या लिखा है, write three possible linear equation which can passes through three comma minus two. मतलब थ्री कॉमा माइनस टू से पास होने वाली इक्वेशन बताओ, कितनी इक्वेशन होती हैं। मतलब वैसे तो अच्छा, मैं पहले ये छोड़ दो, इसमें तो तीन पूछ रहा है। आप लोग मुझे बताओ, एक पॉइंट अगर मैं दे दूं और मैं आपसे पूछूं कितनी लाइन पास करेंगी, वीडियो को पॉज कर दो, कमेंट सेक्शन में अपना आंसर लिख दो, ठीक है। मैं पढ़ूंगा कि किसने इसने आंसर दिया, ठीक है। फिर थोड़ी देर बाद वीडियो को चला देना। अब मैं बताता हूं कि अगर कोई बोले एक पॉइंट से कितनी लाइन पास होती तो इनफाइनाइट लाइन पास होती। कितनी लाइन? इस पॉइंट से ये लाइन हो सकती है, ये भी हो सकती है, ये भी लाइन हो सकती है, ये भी लाइन हो सकती है, समझ रहे हो? बहुत सारी लाइन आपकी पास हो सकती हैं, मतलब समझ रहे हो, इनफाइनाइट लाइन कैन पास। लेकिन हमें सिर्फ तीन बतानी है। हमें क्या करना है, सिर्फ तीन लाइन बतानी है। तो कैसे बताएं सर, आइडिया नहीं लग रहा। बहुत आसान है, क्या करा करो, अपने अकॉर्डिंग कुछ कॉम्बिनेशन बना लो। किसी का मन कर रहा है, मान लो x प्लस वाई लिख दिया किसी ने, तो सर अब इक्वल टू में क्या लें, तो क्या करो, थोड़ा रफ में वर्क कर लो। देखो जो पॉइंट होता है ना, ये पॉइंट दे रखा है, तो ये x होता है और ये y होता है।
तो तुम्हें दोनों को ऐड करना है, तो इनको ऐड कर लो रफ में, थ्री में ऐड कर दो माइनस टू को, तो थ्री माइनस का टू कितना आ गया, वन। तो भैया ये वन लिख दो, हो गया, पहली इक्वेशन आ गई, लिख दी हमने पहली इक्वेशन। <laughs> कितना आसान है, मतलब आप अपने वेरिएबल में कोई भी कॉम्बिनेशन बना लो। अब देखो किसी का मन कर रहा है कि वो टू एक्स प्लस वाई लिखना चाह रहा है, क्या लिखना चाह रहा है, टू एक्स प्लस वाई, तो राइट साइड कितना होगा, देखो दिमाग लगाओ, टू टू लिख लो रफ में, ब्रैकेट एक्स, एक्स कितना है, थ्री है, थ्री लिख लो, प्लस वाई कितना है, माइनस टू है, सॉल्व कर लो कितना आ रहा है, टू थ्री जा सिक्स हो गया, प्लस माइनस माइनस टू हो गया, कितना आएगा फोर, लो फोर लिख दो, बन गई सेकंड इक्वेशन, ठीक है। थर्ड, अब तुम्हें जो मन कर रहा है कॉम्बिनेशन का, आप लोग कमेंट सेक्शन में अपने अकॉर्डिंग आंसर देना। तीन, देखता हूं तुम लोग कितना सही सीख गए हो ये चीज। इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में लिखना, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूं, मान लो मेरा मन कर रहा है मैं थ्री एक्स कर लेता हूं, three x plus two y, ठीक है, और देखते हैं कितना आएगा इस बार। तो थ्री इंटू एक्स कितना है भाई हमारा, एक्स थ्री है, प्लस टू इंटू वाई कितना है, माइनस टू है, तो थ्री थ्री जा नाइन, टू टू जा फोर, माइनस का फोर कितना आ गया, फाइव आ गया। तो three x plus two y equal to five आ गया। तो अगर आप बस एक्स वाई में अपने अकॉर्डिंग कोई कॉम्बिनेशन बना लो और वहां पे एक्स वाई पुट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है फाइंड द कोऑर्डिनेट। कोऑर्डिनेट का मतलब आपको एक पॉइंट बताना है जिसमें एक्स कॉमा वाई होता है, ठीक है, ये बताना है। वेयर द इक्वेशन दिस, एक इक्वेशन आपकी है two x plus three y equal to six, intersect the x axis. मतलब आपको वो कोऑर्डिनेट बताना है जिसमें ये लाइन जो है ना वो एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करती है। मतलब अब लाइन हमें नहीं पता कैसी है, लेकिन ये एक्स एक्सिस है तो ये बोल रहा है कि वो लाइन हमारी एक्स एक्सिस को जरूर कट करती है, यानी ये पॉइंट बताओ। अगर एक रफ फिगर बनाऊं, अगर मैं इसका एक रफ फिगर बनाऊं तो ये कहना चाह रहा है कि अगर कोई लाइन है, ये लाइन है मान लो, अब ये लाइन इसकी ऐसी बनेगी कि नहीं बनेगी उसकी हम बात नहीं कर रहे हैं, हम एग्जैक्ट फिगर की बात नहीं कर रहे हैं। हाँ ये जरूर पता है कि ये लाइन एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करती है। अब आप मुझे बताओ, अगर कोई लाइन, ये कोई जो लाइन है, अगर वो एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करती है तो क्या उसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है क्या? क्या एक्स एक्सिस पे कोई भी लाइन इंटरसेक्ट करती है तो वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है, जीरो होता है ना। अच्छा, तो वाई कोऑर्डिनेट यहां पे हमने जीरो कर दिया, एक्स एक्सिस पे वाई कोऑर्डिनेट को क्या कर दिया, जीरो कर दिया। अब आप वाई को जीरो पुट करके एक्स निकाल लो, तो ये लाइन की इक्वेशन है कितनी, टू एक्स प्लस का थ्री वाई equal to six. ये है हमारी लाइन की इक्वेशन। हमारी लाइन की इक्वेशन क्या है, टू एक्स प्लस का three y is equal to six. तो y की वैल्यू जरा यहाँ पे जीरो पुट कर दो और x निकाल लो, ठीक है। Two x plus three into y, y कितना है जीरो, और यहाँ से x की वैल्यू पता कर लेंगे, ठीक है। तो देखो two x plus three y की वैल्यू यहाँ पे जीरो इक्वल टू सिक्स, तो टू एक्स प्लस थ्री का मल्टीप्लाई जीरो में करेंगे जीरो आ जाएगा इक्वल टू सिक्स, तो टू एक्स आ जाएगा सिक्स के बराबर, तो एक्स आ जाएगा सिक्स अपॉन टू, तो एक्स आ जाएगा थ्री के बराबर, ठीक है, समझ में आया। तो यानी क्या हो गया, हमें अगर y जीरो दे रखा है तो x आ गया थ्री के बराबर, हमें कोऑर्डिनेट निकालना था, यानी पॉइंट पता करना था, और पॉइंट होता है x कॉमा वाई फॉर्मेट में, तो पॉइंट क्या आ जाएगा, x कोऑर्डिनेट हमारा थ्री है, y कोऑर्डिनेट हमारा जीरो है, तो क्या पॉइंट हमारा थ्री कॉमा जीरो आ जाएगा, समझ रहे हो। तो हमारा पॉइंट क्या आ गया इस क्वेश्चन में, थ्री कॉमा जीरो। इस तरीके से हमने करा, क्लियर है सबको। यानी कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए find the coordinate on y axis, तो उस टाइम एक्स कोऑर्डिनेट को जीरो कर देना, ठीक है, समझ रहे हो? उल्टा करना है, एक्स एक्सिस पे वाई को जीरो और वाई एक्सिस पे एक्स को जीरो, तो पॉइंट आ जाएगा। Write the equation of line parallel to x axis and passing through the point. Point जो है देखो इधर ब्रैकेट लगा है, माइनस है यहाँ पे, तो माइनस थ्री माइनस फोर है, माइनस थ्री माइनस फोर। इस पॉइंट से पास होने वाली पैरेलल एक्स एक्सिस की इक्वेशन बतानी है। चलो पहले तो इस पॉइंट को प्लॉट कर लीजिए। सबसे पहला काम इस पॉइंट को प्लॉट करना। अब आपने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में इस पॉइंट के बारे में पढ़ रखा होगा कि x नेगेटिव है और y भी नेगेटिव है, तो ये थर्ड क्वाड्रेंट में आता है। तो ये माइनस वन, माइनस टू और ये माइनस थ्री और ये माइनस फोर। वाई में भी नेगेटिव ले लो, minus one, minus two, minus का थ्री और ये माइनस का फोर। तो ये पॉइंट है माइनस थ्री माइनस फोर, तो x माइनस थ्री और y माइनस फोर कहीं यहां पे आ जाएगा। तो इस पॉइंट से write the equation of line parallel to x axis and passing through this point. तो एक्स एक्सिस ये है मेरी, तो एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन की इक्वेशन ये हो गई हमारी, समझ रहे हो। तो अभी पहले भी हमने एक क्वेश्चन करा है, उसमें क्या सीखा था, अगर कोई लाइन के पैरेलल लाइन है, कोई लाइन अगर हमारे पास है, एक्स एक्सिस है, इस एक्स एक्सिस की अगर पैरेलल एक लाइन है, अगर मुझे उसकी इक्वेशन बतानी है तो कैसे आएगा उसका आंसर पता है? अगर एक्स एक्सिस है तो y इक्वल टू आंसर आएगा। कितना आएगा? y इक्वल टू कितना आएगा? जितनी यहाँ पे y की वैल्यू कितनी है, माइनस फोर, तो यही तुम्हारी इक्वेशन होगी y इक्वल टू माइनस फोर। क्या हो जाएगा? Y इक्वल टू माइनस फोर। बस इस तरीके से हो गया क्वेश्चन सॉल्व। क्लियर है?
देखो नेक्स्ट क्या लिखा है, if the point this lie on the graph of the equation this, graph छोड़ो, बस ये पूछ कह रहा है कि ये वाला जो पॉइंट है, जो भी ये इक्वेशन है इस पे लाई करता है, और हमारी इक्वेशन है, हमारा पॉइंट है टू के माइनस थ्री कॉमा में है के प्लस का टू, और वो इक्वेशन जो है वो है टू एक्स प्लस का थ्री वाई प्लस का फिफ्टीन इज इक्वल टू जीरो, ये इक्वेशन है, ठीक है। टू एक्स प्लस का three y plus fifteen equal to zero. क्या लिखा है, if the point this lie on the graph this, ठीक है, फाइंड द वैल्यू ऑफ के, यानी आपको एक्स और वाई पुट करना है। मैंने बताया था ना, कोई भी पॉइंट अगर लाई करता है तो सेटिस्फाई करता है। तो पॉइंट में क्या होता है, ये एक्स होता है और ये क्या होता है, वाई होता है। This is x, this is y, this is x, this is y. अब आप इस लाइन में एक्स और वाई को पुट कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, ट्वाइस ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी है, टू के माइनस का three plus three bracket y, y कितना है, के प्लस का टू और प्लस का फिफ्टीन इक्वल टू जीरो, ये आ जाएगा। चलो टू का अंदर मल्टीप्लाई करो, टू टू जा फोर, टू थ्री जा six plus three into k three k plus का सिक्स प्लस का fifteen equal to zero. Check कर लीजिए कैलकुलेशन, टू टू जा फोर, फोर के माइनस सिक्स, थ्री के प्लस सिक्स प्लस का फिफ्टीन इक्वल टू जीरो। आ रहा समझ में सबको? तो सिक्स से सिक्स कैंसिल कर दो, फोर के प्लस थ्री के सेवन के हो जाएगा प्लस का फिफ्टीन इक्वल टू जीरो, तो सेवन के आ जाएगा माइनस का फिफ्टीन और के आ जाएगा माइनस का फिफ्टीन अपॉन सेवन। कितना आ गया, के हमारा आ गया माइनस का फिफ्टीन अपॉन सेवन। क्लियर है? तो ये इसका आंसर है, के इक्वल टू माइनस का फिफ्टीन अपॉन सेवन। आई होप आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, नेक्स्ट में लिखा है, पढ़ो जरा पहले आप लोग, वीडियो को पॉज करके पहले खुद से भी ट्राई कर सकते हो। लिखा है length of a rectangle decreases by three और ब्रेथ जो है वो इंक्रीज कर दी जाए four, area will increase by nine square units, represent this situation in linear equation two variable. अब रेक्टेंगल है तो हमें पता है रेक्टेंगल में एक लेंथ होता है और एक ब्रेथ होता है। तो अगर हम लेंथ को x मान लें और b को y मान लें, भाई शुरू देखो सीधी बात है, ये linear equation two variable का क्वेश्चन है, तो हमें दो वेरिएबल तो लेट करने हैं ना। अब रेक्टेंगल में दो ही चीज होती है, लेंथ और ब्रेथ, तो भैया लेंथ को x मान लिया और b को y मान लिया। तो एक बात बताओ, अब अभी बिना किसी कंडीशन के अगर मैं आपसे एरिया पूछ लूं, क्या पूछ लूं, एरिया, तो आप बताओ एरिया क्या होता है, क्या वो L इंटू बी होता है? L हमारा x है और B हमारा y है, तो क्या एरिया एक्स वाई आ जाएगा? चेक करूं, क्या हमारा एरिया जो है वो एक्स वाई आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, बताओ।
आया इसमें? तो एरिया क्या हो जाएगा, एक्स वाई के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। एरिया हो गया एक्स वाई के इक्वल। अच्छा जी, अब एरिया एल इंटू बी होता है, एल हमारा एक्स है, बी हमारा वाई है, एरिया एक्स इंटू वाई। अब यहाँ पे देखो आगे कहानी समझते हैं, मतलब अभी हमने क्या करा, जो हमने खुद वेरिएबल लेट की है ना, वेरिएबल लेट करी ना, एक्स है और एक वाई है, तो एरिया एक्स इंटू वाई, ठीक है। अब कुछ कंडीशन में अलग दे रखा है, क्या दे रखा है कि लेंथ जो है रेक्टेंगल की डिक्रीज कर दी जाए, कितनी, थ्री। तो पहले लेंथ कितनी थी, एक्स थी ना, तो एक्स में थ्री कम कर दिया, ये लेंथ है। ब्रेथ में फोर इंक्रीज कर दो, पहले ब्रेथ कितना है, वाई है, तो वाई प्लस फोर कर दो, ये बी हो गया। एल और बी का जब मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या मिलता है, एरिया, यानी इक्वल टू एरिया बोला इंक्रीज हो रहा है नाइन स्क्वायर यूनिट। पहले एरिया कितना था, एक्स इंटू वाई, तो क्या हम एक्स वाई में नाइन ऐड कर देंगे, बताइए। सुनो ध्यान से बात, फिर से मैं समझाता हूं, मुझे पता है थोड़ा डाउट आया होगा। देखो अगर हमने शुरुआत में इस रेक्टेंगल की लेंथ को अगर एक्स ले लिया और बी को अगर वाई ले लिया तो एरिया क्या होगा बताओ। अगर हमने इस रेक्टेंगल में लेंथ को एक्स ले लिया और बी को वाई ले लिया तो क्या हमारा एरिया एल इंटू बी से एक्स इंटू वाई आएगा? आप कहोगे हाँ। अब कंडीशन क्या बोल रहा है कि लेंथ को डिक्रीज करना है, ब्रेथ को इंक्रीज करना है, तो एल इंटू बी से क्या मिलेगा, एरिया तो मिलेगा, एरिया। तो वो जो एरिया है, तो बोला गया था कि जो पहले एरिया था कुछ, वो नाइन स्क्वायर यूनिट इंक्रीज कर गया गया। तो पहले एरिया कितना था, एक्स वाई था ना, तो एक्स वाई में नाइन को हमने ऐड कर दिया। क्या कर दिया, एक्स वाई में नाइन को हमने ऐड कर दिया। बस अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो एक्स का मल्टीप्लाई वाई में करेंगे एक्स वाई, एक्स का मल्टीप्लाई फोर में करेंगे तो प्लस का फोर एक्स, माइनस थ्री का मल्टीप्लाई वाई में करेंगे तो माइनस का थ्री वाई, माइनस थ्री का फोर में मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का twelve equal to X Y plus का नाइन। चेक करिए, ठीक है। मैंने क्या करा, फिर से देखो, x minus three Y plus four, X का मल्टीप्लाई वाई में करेंगे तो एक्स वाई आया, एक्स का मल्टीप्लाई फोर में करेंगे तो फोर एक्स आया, माइनस थ्री का माइनस थ्री वाई, ये माइनस का ट्वेल्व और ये एक्स वाई प्लस का नाइन। तो एक्स वाई से एक्स वाई हो गया कैंसिल, तो कितना आएगा यहां से देखो फोर एक्स, यहां से माइनस का थ्री वाई इक्वल टू, ये जो माइनस का ट्वेल्व है राइट साइड में जाके प्लस का ट्वेल्व हो जाएगा, तो नाइन प्लस ट्वेल्व आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ये नाइन है और ये जो माइनस का ट्वेल्व है राइट साइड में जाके क्या हो गया, प्लस का ट्वेल्व। तो हमारे पास इक्वेशन क्या आ गई, फोर एक्स माइनस का three y, twelve plus nine हो जाएगा ट्वेंटी वन।
ठीक है, तो ये आंसर आ गया फोर एक्स माइनस का three y equal to twenty one. Clear हुआ? तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि four x minus three y किसके इक्वल आ गया है, ट्वेंटी वन के इक्वल आ गया है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखो क्या लिखा है, express x in terms of y for the linear equation this, मतलब x की वैल्यू एक्सप्रेस x, मतलब x को y के टर्म्स में लिखना है, ये क्वेश्चन में बोला गया है। Express x in terms of y, x की वैल्यू y के टर्म्स में बतानी है। और इक्वेशन क्या है मेरे पास, two upon three into x plus four into y equal to minus seven, ये है मेरे पास इक्वेशन। ठीक है, two upon three into x plus four y equal to minus का सेवन। ठीक है, two upon three x plus four y equal to minus seven, और हमें एक्सप्रेस करना है x in terms of y, मतलब x को जो है y के टर्म्स में एक्सप्रेस करना है। ठीक है, तो कैसे करेंगे इसको? तो अगर आपको x को की वैल्यू y के टर्म में निकालनी तो x को रखना है LHS में, बाकी सबको कर देना RHS में। ठीक है, तो टू बाई थ्री एक्स इस y को इधर कर दो, तो माइनस सेवन माइनस का फोर वाई, मतलब क्या करना है, अगर आपको x को y के टर्म में लिखना है तो सब कुछ LHS में रह-, मतलब x वाला टर्म LHS में रहने दो और बाकी सबको कर दो RHS में। थ्री को भी यहाँ मल्टीप्लाई कर लो तो टू एक्स इक्वल टू आ जाएगा थ्री टाइम्स माइनस सेवन माइनस का four y, three into minus seven minus का ट्वेंटी वन होगा, three into minus four minus का ट्वेल्व वाई होगा, टू एक्स आएगा, टू एक्स आ गया माइनस का ट्वेंटी वन माइनस का ट्वेल्व वाई। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी माइनस का ट्वेंटी वन माइनस का ट्वेल्व वाई अपॉन टू, कितना आ जाएगा चेक कर लो, ये हमारा आंसर होगा। ठीक है, मतलब क्या, आपको x वाले टर्म को LHS में छोड़ना है, बाकी सबको आपको RHS में करना है। तो टू बाई थ्री एक्स ये आगे इधर थ्री का ये मल्टीप्लाई हुआ तो ट्वेंटी वन ये ट्वेल्व वाई हुआ और ये टू जो है वो डिवाइड में चला गया, तो आंसर क्या आ गया माइनस ट्वेंटी वन माइनस का ट्वेल्व वाई अपॉन टू। ठीक है, नेक्स्ट क्या देखो, determine the point on the graph of linear equation. अच्छा ग्राफ वर्ड यूज हो रहा है, लेकिन आपको पता है कि इस बार जो है ग्राफ वाला कोर्स में नहीं है आपके, तो ग्राफ आपको नहीं बनाना है, बस लॉजिक समझना है कि हाँ एक लाइन होगी और लाइन कहाँ बनेगी, ग्राफ पे बनेगी। तो determine the point on the graph, अब ग्राफ छोड़ो, आप सोचो ये लाइन की इक्वेशन दे रखी है, क्या दे रखी है, x plus y equal to six. ठीक है, तो बोला ये गया है कि पॉइंट बताओ। अब तुम्हें कोई पॉइंट बताना है तो वो पॉइंट क्या होता है, हमेशा x कॉमा वाई होता है ना भाई। अगर कोई आपको पॉइंट बताना है तो वो किस फॉर्मेट का होगा, वो तो x कॉमा वाई फॉर्मेट का ही होगा अगर आपको फॉर्मेट बताना ही है तो। ठीक है, तो p है x कॉमा वाई, p क्या है x कॉमा वाई।
तो हमें x और y पे फोकस करना पड़ेगा इस क्वेश्चन में। अच्छा, अब क्या लिखा है, determine the point on the graph of this line whose ordinate is two times of abscissa. जो ऑर्डिनेट है वो टू टाइम्स है एब्सिसा का। पहले पता है कि एब्सिसा और ऑर्डिनेट क्या होता है। जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है इसी को एब्सिसा बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एब्सिसा। और जो वाई कोऑर्डिनेट होता है इसी को ऑर्डिनेट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ऑर्डिनेट। ठीक है, तो अगर इसको मैं पहली कंडीशन मान लूं तो तुमको क्या दे रखा है, जो ऑर्डिनेट है, ऑर्डिनेट मतलब y की बात हो रही है, वो डबल है, ट्वाइस है, टू टाइम्स किससे? एब्सिसा से। एब्सिसा x होता है, यानी हमें y की वैल्यू मिल गई है टू एक्स। अब इस y के लिए जो टू एक्स है वो यहां पे पुट कर दो। Put the value of y in equation first, put the value of y, put the value of y in equation first. हम फर्स्ट इक्वेशन में इसको पुट कर देंगे, put the value of y in equation first. तो हम इस फर्स्ट में पुट कर दो y के लिए, तो क्या आ जाएगा, x प्लस y के लिए यहाँ पे टू एक्स रख दो इक्वल टू सिक्स, तो ये आ जाएगा three x equal to six, तो x आ जाएगा सिक्स अपॉन थ्री, कितना आ गया, x आ गया टू। अब x अगर टू आ गया तो y कितना आएगा, तो y हमारा टू एक्स है, तो टू इंटू एक्स हमारा टू, तो y के लिए क्या फोर आ जाएगी, तो y फोर आ गया और x हमारा टू है। तो हमें तो पॉइंट निकालना था ना, और पॉइंट होता है x कॉमा y, तो पॉइंट क्या आ जाएगा, x हमारा टू है और y हमारा फोर है, तो आंसर क्या आ जाएगा, टू कॉमा फोर। क्या आंसर आ जाएगा, two comma four. I hope आपको ये चीज समझ में आई हो। क्या आंसर क्या आ गया, टू कॉमा फोर। क्लियर है सबको, सबको समझ में आ गया? ठीक है, तो ये आंसर हो गया इसका। क्लियर। चलो नेक्स्ट देखें। नेक्स्ट लिखा है फाइंड द कोऑर्डिनेट, यानी कोऑर्डिनेट मतलब वही x कॉमा y बताना है, where the linear equation this meet at y axis. अगर मीट करती है y एक्सिस पे, अब आप बताओ, अभी मैंने सिखाया भी था ये बात कि y एक्सिस अगर है तो y एक्सिस पे x इक्वल टू जीरो होता है। क्या होता है, y एक्सिस पे क्या होता है, x इक्वल टू जीरो होता है। आइए इसमें मतलब क्या, अगर x एक्सिस पे मीट करता है तो y जीरो, और y एक्सिस पे मीट करता है तो x जीरो, उल्टा करना है। तो कोऑर्डिनेट बताने के लिए तुम्हें x चाहिए और y, तो x तो पता ही लग गया कि y एक्सिस पे अगर कोई लाइन मीट करेगी तो x तो इसमें जीरो होगा। अब इस लाइन में हम x को जीरो पुट कर देंगे और y निकाल लेंगे। तो हमारे पास लाइन की इक्वेशन है फोर एक्स माइनस का two by three into y equal to seven. तो फोर एक्स, एक्स कितना है जीरो, तो फोर इंटू जीरो माइनस का two by three into y equal to seven, तो ये तो जीरो हो जाएगा, जीरो माइनस का two by three into y equal to seven. अब यहां से y निकाल लेते हैं, तो y is equal to, देखो ये तो माइनस टू है और ये थ्री जो है सेवन के साथ मल्टीप्लाई होकर ट्वेंटी वन आ जाएगा, तो y आ जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन माइनस का टू, और ये जो माइनस साइन है वो न्यूमरेटर में दे दो, तो y कितना आ जाएगा माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन टू, कितना आ जाएगा माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन टू, ठीक है, आया इसमें, तो y के लिए आ जाएगी माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन टू, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये x जीरो आ गया और y हमारा माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन टू आ गया, तो हमारा पॉइंट क्या हो जाएगा, पॉइंट पॉइंट होता है हमेशा x कॉमा y, तो x जीरो कॉमा y कितना है माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन टू, तो जीरो कॉमा माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन टू, ये हमें जो कोऑर्डिनेट निकालना था वो ये आंसर होगा, ठीक है। तो इसको नोट कर लो, मैं साइड हो जाता हूं। तो बस ये सारे क्वेश्चंस थे। आई होप आपको इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन समझ में आए हो। एक बार फिर से देखना, और कोई डाउट रह जाता है और अपना फीडबैक जरूर कमेंट सेक्शन में लिखें, और फिर भी और आपको किस चैप्टर पर वीडियो चाहिए वो भी कमेंट सेक्शन में मेंशन करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूँगा कि आप सभी सफल हों। धन्यवाद।